नागरिक केंद्रित सेवाओं की जानकारी। Exploring common citizen centric services. Hello बच्चों, कक्षा में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, सरकार ने राजस्थान में नागरिकों के लिए कई डिजिटल सेवाएँ शुरू की हैं। इस अध्याय में हम उन सभी नागरिक केंद्रित सेवाओं के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त करेंगे। ये सेवाएँ हैं आधार सेवाएँ, आयकर विभाग सेवाएँ, पासपोर्ट सेवा, टिकट बुकिंग सेवाएँ, एलपीजी सेवा और सदस्यता इत्यादि। पंजीकरण कैसे करें? How to enroll for Aadhaar card. प्रिय विद्यार्थियों, अब हम जानेंगे कि आधार कार्ड के लिए पंजीकरण कैसे करें। आधार प्राप्त करने के लिए या आधार के लिए आवेदन करने के लिए आपको अपनी पहचान और पते के प्रमाण के कुछ दस्तावेजों के साथ नजदीक के आधार नामांकन के लिए अधिकृत आधार एनरोलमेंट केंद्र या ई मित्र के पास जाने की आवश्यकता है। पूरी प्रक्रिया को इन स्टेप्स के द्वारा स्पष्ट किया गया है। अपने निवास और पहचान से संबंधित दस्तावेज, जो कि ओरिजिनल या सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी हो सकते हैं, को आधार नामांकन फॉर्म के साथ किसी भी नजदीकी अधिकृत आधार नामांकन केंद्र पर ले जाएँ, या आप भारत में कहीं भी UIDAI द्वारा अधिकृत नामांकन शिविर में जा सकते हैं। नामांकन केंद्र पर अधिकारियों द्वारा दस्तावेज सत्यापित किए जाएँगे। नामांकनकर्ता या ऑपरेटर आपके डिटेल्स को एंटर करेगा और आपको डेटा जांचने के लिए कहेगा। फिर आपको फिंगरप्रिंट्स और IRIS यानी आयरिस स्कैनिंग की प्रक्रिया से गुजरना होगा। उसके बाद आपकी तस्वीर ली जाएगी। ऑपरेटर या नामांकनकर्ता स्वयं के फिंगरप्रिंट के साथ साइन ऑफ करेंगे। एनरोलमेंट संख्या और अन्य डिटेल्स के साथ आपको एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप का प्रिंट दिया जाएगा। यहाँ आपको आधार संख्या प्राप्त करने का कार्य पूर्ण होता है। इस तरह से हम आधार कार्ड के लिए पंजीकरण कर सकते हैं। आधार अपडेशन। बच्चों, एक बार आधार कार्ड का पंजीकरण एनरोल हो जाने के बाद अगर उस आधार कार्ड के विवरण में कुछ गलती हो जाए तो उसके लिए UIDAI पोर्टल यूजर्स की सुविधा के लिए कई ऑनलाइन सेवाएँ प्रदान करता है। इन सुविधाओं के जरिए आप अपना आधार कार्ड डिटेल्स निम्न दो विकल्प के माध्यम से संशोधित कर सकते हैं। ऑनलाइन विधि, ऑनलाइन मेथड। आप UIDAI के आधिकारिक ऑनलाइन पोर्टल uidai.gov.in पर अपने अकाउंट को कुछ सिंपल स्टेप्स का अनुसरण कर एक्सेस कर सकते हैं एवं अपने डिटेल्स अपडेट कर सकते हैं। ऑफलाइन विधि, ऑफलाइन मेथड। आप अपडेट किए गए विवरण को डाक सेवा का उपयोग कर UIDAI को भेज सकते हैं। ऑनलाइन विधि का उपयोग करके आधार विवरण अपडेट करें।
Updating Aadhaar details using online method. सबसे पहले हम ऑनलाइन विधि से कैसे आधार कार्ड के विवरण को अपडेट कर सकते हैं, इसके बारे में जानते हैं। UIDAI ने ऑनलाइन सेवा शुरू की है, जहां आप अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी समय अपनी डिटेल्स को आसानी से संशोधित कर सकते हैं। आप UIDAI portal पर जा सकते हैं और पंजीकृत मोबाइल नंबर, जो कि रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा, उसका उपयोग कर लॉगिन कर सकते हैं। आप अपने मोबाइल पर एक ओटीपी नंबर प्राप्त करेंगे, जो आपको लॉगिन करने में सहायता करेगा। इन चरणों का उपयोग करके आप ऑनलाइन विधि से अपना विवरण अपडेट कर सकते हैं। सबसे पहले आधिकारिक आधार कार्ड अपडेट पोर्टल यानी official Aadhaar card update portal पर जाएं। उसके उपरांत अपडेट आधार डेटा बटन पर क्लिक करें। ये आपको आधार सेल्फ सर्विस पोर्टल पर ले जाएगा। इस पोर्टल पर आपकी डिटेल्स को संशोधित करने की पूरी जानकारी और उसका प्रोसेस समझाया गया है। आप सही विकल्प का उपयोग और प्रोसेस का स्टेप बी स्टेप पालन कर अपने विवरण यानी name, gender, DOB, address, mobile और ईमेल को अपडेट कर सकते हैं। ऑनलाइन विवरण अपडेट करने के लिए आपको पोर्टल पर बताए अनुसार सपोर्टिंग दस्तावेजों यानी डॉक्यूमेंट्स को स्कैन और अपलोड करना होगा। अपलोड किए गए दस्तावेज सेल्फ साइंड या सेल्फ अटेस्ट होने चाहिए। दस्तावेज पीडीएफ, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड या इमेज प्रारूप में हो सकते हैं। एक बार सबमिट होने पर आपको स्क्रीन पर एवं मोबाइल पर एक अपडेट अनुरोध संख्या यानी अपडेट रिक्वेस्ट नंबर, जिसको हम यूआरएन भी कहते हैं, के साथ एक कंफर्मेशन मैसेज मिलेगा। इस यूआरएन का इस्तेमाल कर आप बैंक खाते के साथ आधार कैसे लिंक करें। How to link Aadhaar with bank account. प्रिय बच्चों, जैसा कि आप सबको पता है कि आरबीआई ने आधार कार्ड को बैंक खाते से जोड़ना अनिवार्य कर दिया है। अतः निम्न दो तरीकों से आधार कार्ड को बैंकों से जोड़ा जा सकता है। नेट बैंकिंग का उपयोग करके ऑनलाइन आधार विवरण अपडेट करना, आवेदन पत्र भरना और स्वयं बैंक में जमा करना। आधार विवरण को ऑनलाइन अपडेट करना नेट बैंकिंग का उपयोग कर। इसके लिए आवश्यक है कि आप अपने बैंक से इंटरनेट बैंकिंग की सुविधा प्राप्त करें। जब आप अपने क्रेडेंशियल्स का उपयोग करके अपने बैंक की वेबसाइट पर लॉगिन करते हैं तो आप अपडेट आधार कार्ड डिटेल्स या आधार कार्ड सीडिंग का विकल्प देख पाएंगे।
अब आप इस पर क्लिक करें और 12 अंकों का आधार नंबर डालें और सबमिट बटन पर क्लिक करें। आपकी डिटेल्स मैच होने पर लिंकिंग तुरंत हो जाएगी, अन्यथा ये ऑफलाइन होगा। ऑफलाइन पद्धति में बैंक अधिकारी आपके द्वारा दर्ज की गई जानकारी को सत्यापित करेंगे और एक बार सत्यापित करने के बाद आपके बैंक अकाउंट को आधार के साथ लिंक कर दिया जाएगा। लिंकिंग होने पर आपको ईमेल या अपने पंजीकृत मोबाइल नंबर पर या एसएमएस द्वारा सूचना मिल जाएगी। आधार के बारे में सुरक्षा संबंधित आशंका, सेफ्टी कंसर्न्स अराउंड आधार। प्रिय विद्यार्थियों, आधार को व्यापक रूप से स्वीकार किया जा रहा है और सरकार कई वित्तीय समावेशन योजना यानी फाइनेंशियल इंक्लूजन स्कीम्स में आधार का उपयोग करके कई बेनिफिट्स को इसके साथ जोड़ रही है। एक कंज्यूमर होने के नाते आपको अपने आधार डिटेल्स को शेयर करते वक्त इन पॉइंट्स पर ध्यान रखना आवश्यक है। आपको अपने आधार कार्ड नंबर या उसकी कॉपी को हर किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। अगर आप शेयर करने की जरूरत समझते हैं तो ये सुनिश्चित करें कि आप कॉपी डॉक्यूमेंट या सेल्फ अटेस्ट करें तथा इस पर तिथि और उद्देश्य अवश्य अंकित करें। इससे इसका दुरुपयोग होने से बचेगा। कई स्थितियों में आपको आधार ऑनलाइन शेयर करने की आवश्यकता होगी, जहां आपको स्वयं प्रमाणित तथा उद्देश्य अंकित करने का अवसर नहीं मिल पाएगा। ऐसी परिस्थितियों में आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि यह वेबसाइट, पोर्टल या एसएमएस जहां आप अपने आधार डिटेल्स को शेयर कर रहे हैं, एक विश्वसनीय स्रोत हो, जैसे कि legitimate website of your bank, income tax website इत्यादि। अंत में यदि आपको लगता है कि दुरुपयोग किया गया है तो आप कानूनी कार्यवाही कर सकते हैं। आयकर विभाग सेवाएं, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट सर्विसेज। प्रिय बच्चों, आयकर विभाग द्वारा आम आदमी को विभिन्न प्रकार की सेवाएं प्रदान की जाती हैं। आइए हम इन विभिन्न प्रकार की सेवाओं के बारे में विस्तार से जानते हैं। पैन कार्ड आवेदन और संशोधन, PAN card application and updation, online ITR filing, पुरानी आईटीआर पुनः प्राप्त करना, रिट्रीविंग ओल्ड आईटीआर फाइल्ड, कार्ड आवेदन और संशोधन, PAN card application and updation. बच्चों, इस अध्याय में हम सबसे पहले अध्ययन करेंगे कि नए परमानेंट अकाउंट नंबर के लिए आवेदन प्रक्रिया क्या है। इसके दो मूलभूत हिस्से होते हैं। सबसे पहले आवेदन फॉर्म भरना होता है और दूसरा आयकर विभाग द्वारा कार्ड का वितरण होता है।
पैन एक महत्वपूर्ण संख्या और दस्तावेज़ है, जो कि सरकार द्वारा बैंक जमा, म्यूचुअल फंड खरीद, बीमा खरीद, संपत्ति खरीद आदि जैसे विभिन्न लेन देन में अनिवार्य है। एनएसडीएल वेबसाइट पर पैन कार्ड के ऑनलाइन आवेदन। प्रिय बच्चों, पैन कार्ड के लिए ऑनलाइन आवेदन करना, नए पैन जारी करने तथा पैन कार्ड के डिटेल्स के सुधार के लिए किया जा सकता है। यदि आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आप नया पैन प्राप्त करने के लिए इन स्टेप्स का उपयोग कर सकते हैं। सबसे पहले अपने ब्राउज़र में एनएसडीएल यानी नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड को खोलें और फॉर्म 49 ऑनलाइन भरें। किसी भी जानकारी में यदि कुछ गलत दर्ज कर दिया गया है तो उसका रिव्यू करें और एडिट करें। वेबसाइट आपको प्रोसेसिंग शुल्क के भुगतान के लिए एक पेमेंट गेटवे पर भेज देगा। फ़ीस का भुगतान डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से ऑनलाइन किया जा सकता है। ऑफलाइन भुगतान शुल्क के लिए चेक या डिमांड ड्राफ्ट का उपयोग किया जा सकता है। एक बार पैसे का भुगतान करने के बाद उपयोगकर्ता के रेफरेंस के लिए एक एक्नॉलेजमेंट नंबर दिया जाता है। आपके पैन रिक्वेस्ट के स्टेटस को इस संदर्भ संख्या के माध्यम से ट्रैक किया जा सकता है। संदर्भ संख्या एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट पर होती है। आवेदक को स्वीकृति यानी एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट का प्रिंटआउट, एड्रेस और आइडेंटिटी के दस्तावेजों और दो पासपोर्ट आकार के फ़ोटो के साथ इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को भेजना आवश्यक है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट सारे दस्तावेज़ प्राप्त होने पर उनकी जाँच करता है और संतोषजनक पाए जाने पर आवेदक को एक नया पैन जारी कर दिया जाता है। आपके पंजीकृत ईमेल आईडी पर पैन विवरण और पैन कार्ड के डिस्पैच के बारे में जानकारी भेजी जाती है। इस तरह से आप पैन कार्ड के लिए आवेदन कर सकते हैं और उसका विवरण देख सकते हैं। पैन कार्ड विवरण में update, updation in PAN card details. प्रिय विद्यार्थियों, आप पैन आवेदन फॉर्म का उपयोग करके अपने पैन जानकारियों को करेक्ट कर सकते हैं। फॉर्म को पूरी तरह से भरना चाहिए और जहाँ परिवर्तन की आवश्यकता हो, उन बॉक्सेस को टिक किया जाना चाहिए। आपके द्वारा अपलोड किए गए करेक्शंस को अप्लाई कर दिया जाएगा, लेकिन आपका परमानेंट अकाउंट नंबर नहीं बदलेगा। अपडेटेड कार्ड आवेदक को भेज दिया जाएगा। उपयोगी टिप्स आपकी सुरक्षा के लिए और एडिशनल ऑथेंटिकेशन के लिए कई वेबसाइट्स आपको सिक्योरिटी क्वेश्चंस पूछेंगे। आपको इन सिक्योरिटी क्वेश्चंस के उत्तर याद रखने चाहिए, क्योंकि वेबसाइट उपयोगकर्ता से ऑथेंटिकेशन हेतु किसी भी समस्या, जैसे कि पासवर्ड भूलना आदि के मामले में इन्हें पूछा जाएगा।
Online ITR filing. प्रिय विद्यार्थियों, जैसा कि आपको पता है, आयकर रिटर्न एक प्रमाण है कि आपने अपनी इनकम टैक्स का भुगतान किया है। इसमें आपकी वार्षिक आय और आपके द्वारा भुगतान किए गए टैक्स की राशि के विवरण शामिल हैं। हर साल कर योग्य आय अर्जित करने वाले भारतीय नागरिकों को आयकर रिटर्न फ़ाइल करनी होती है। यदि आप अधिक टैक्स का भुगतान करते हैं तो आईटीआर दाखिल करने पर आपको रिफंड प्राप्त करने में मदद मिलेगी। आयकर रिटर्न की e filing e filing of income tax returns. बच्चों, एक आयकर रिटर्न ऑनलाइन भरने से पूर्व कुछ डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होती है, जैसे बैंक स्टेटमेंट, फॉर्म नंबर 16, पिछले साल के रिटर्न की प्रतिलिपि। ई फाइलिंग भरने के लिए आपको income tax India filing dot G O V dot in पर जाना होगा। आईटीआर ऑनलाइन फ़ाइल करने के लिए आपको अपने पैन का उपयोग करके इस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। इस वेबसाइट पर स्थायी खाता संख्या आपकी यूज़र आईडी होगी। आयकर वेबसाइट के माध्यम से आईटीआर फ़ाइल करने के लिए निम्नलिखित विकल्प हैं। एक उपयोगकर्ता रिटर्न प्रिपरेशन सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकता है और डिटेल्स भरने के बाद वह अपना लॉगिन उपयोग करके पोर्टल पर अपलोड कर सकता है। एक उपयोगकर्ता अपने लॉगिन से आवश्यक विवरण प्रदान करके ऑनलाइन रिटर्न भी दाखिल कर सकता है। तो बच्चों, इस तरह से हम ई फाइलिंग का उपयोग करके आयकर रिटर्न भर सकते हैं। विकल्प वन, आईटीआर अपलोड करने के लिए कृपया इन चरणों का पालन करें। प्रिय बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कि हम कैसे आईटीआर फ़ाइल को घर बैठे आवेदन कर सकते हैं और उसके लिए इन स्टेप्स को फॉलो करना होगा। अपने पीसी या लैपटॉप में संबंधित असेसमेंट ईयर के लिए डाउनलोड पेज से आईटीआर प्रिपरेशन सॉफ्टवेयर डाउनलोड करें। डाउनलोड किए गए सॉफ्टवेयर का उपयोग करके रिटर्न तैयार करें। अपनी आय, कर भुगतान कटौती आदि के बारे में सारी जानकारी एकत्रित करें और सेल्फ एक्सप्लेनेटरी प्रक्रिया के अनुसार कर की गणना करें। अपने पीसी या लैपटॉप पर डिजायर्ड पाथ प्लेस में एक्सएमएल के प्रारूप में आयकर रिटर्न डेटा को जनरेट करें और सेव करें। ई फाइलिंग वेबसाइट पर लॉगिन करें और ई फाइल पर जाएँ और अपलोड रिटर्न पर क्लिक करें। उचित आईटीआर और एक्सएमएल फ़ाइल का चयन करें, जैसा कि ऊपरी चरण में बताया गया है, और सबमिट बटन पर क्लिक करें। सफलतापूर्वक प्रस्तुत करने पर आईटीआर 5 प्रदर्शित किया जाएगा। लिंक पर क्लिक करें और आईटीआर 5 डाउनलोड करें। पुरानी आईटीआर पुनः प्राप्त करना। Retrieving old ITR filed.
आइए सीखते हैं कि कैसे हम आयकर वेबसाइट पर लॉगिन करके अपने द्वारा दायर पुरानी आईटीआर पुनः प्राप्त कर सकते हैं। पोर्टल पर प्रवेश करने के बाद ई फाइलिंग टैक्स रिटर्न देखने के लिए व्यू रिटर्न्स या फॉर्म्स विकल्प चुनें, जो कि इस चित्र में दिखाया गया है। आईटीआर 5 डाउनलोड करने के लिए एक्नॉलेजमेंट नंबर पर क्लिक करें। आप अपनी आयकर रिटर्न का ई वेरीफाई भी चुन सकते हैं। ई सत्यापन के लिए ई सत्यापन के लंबित रिटर्न देखने के लिए यहाँ क्लिक करें विकल्प चुनें, जो कि यहाँ पर दिखाया गया है। डाउनलोड शुरू करने के लिए आईटीआर 5 या एक्नॉलेजमेंट का चयन करें, जो कि इस चित्र में दिखाया गया है। डाउनलोड करने के बाद दस्तावेज़ खोलने के लिए पासवर्ड एंटर करें। आपका पासवर्ड छोटे अक्षरों यानी लोअर लेटर्स में आपके पेन नंबर के साथ डेट ऑफ़ बर्थ है। पासपोर्ट सेवा सेवाएँ। पासपोर्ट सेवा सर्विसेज़। प्रिय विद्यार्थियों, जैसा कि आप सबको पता है कि पासपोर्ट आज के युग में बहुत ज़रूरी हो गया है। अगर आपको विदेश यात्रा करनी हो या फिर बिज़नेस के लिए विदेश जाना हो या फिर पढ़ने के लिए जाना हो तो उसके लिए पासपोर्ट का होना बहुत ही ज़रूरी है। आइए हम सीखते हैं कि कैसे हम पासपोर्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। पासपोर्ट आवेदन, पासपोर्ट एप्लीकेशंस। आइए सीखते हैं कि कैसे हम पासपोर्ट के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरना, पासपोर्ट शुल्क ऑनलाइन जमा करना तथा पासपोर्ट सेवा केंद्र या पासपोर्ट केंद्र पर बुकिंग कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले वेबसाइट www.passportindia.gov.in पर लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के पश्चात एक बार जब आप भुगतान करते हैं और पासपोर्ट अपॉइंटमेंट की बुकिंग करते हैं, इसके उपरांत आप एआरएन रसीद प्रिंट करें और इसके बाद आपको पीएसके में आवेदन को प्रोसेस करवाना होगा। पासपोर्ट आवेदन ऑनलाइन जमा करें। Submit passport application online. Passport के लिए ऑनलाइन आवेदन कई चरणों में किया जा सकता है। ये निम्न स्टेप्स हैं। स्टेप वन, पासपोर्ट सेवा पर लॉगिन या पंजीकरण करना। लॉगिंग इन और रजिस्टरिंग ऑन पासपोर्ट सेवा। बच्चों, सबसे पहले आपको वेबसाइट पर अपना अकाउंट बनाकर रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के लिए आपको कुछ बेसिक डिटेल्स जैसे नाम, डीओबी, ईमेल, मोबाइल नंबर आदि को चुनना होगा। अब आप अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड बनाकर वेबसाइट पर लॉगिन कर सकते हैं। स्टेप टू, आवेदन के प्रकार चुनना, चूजिंग एप्लीकेशन टाइप। बच्चों, एक बार साइट पर लॉगिन करने के पश्चात आपको एप्लीकेंट होम पेज पर ले जाया जाएगा। यहाँ आप निम्न के लिए आवेदन करना चुन सकते हैं, जैसे कि नया पासपोर्ट या पासपोर्ट फिर से जारी करना।
फ्रेश पासपोर्ट और पासपोर्ट रीइश्यू, डिप्लोमेटिक पासपोर्ट या आधिकारिक पासपोर्ट, डिप्लोमेटिक और ऑफिशियल पासपोर्ट, पुलिस क्लियरेंस प्रमाण पत्र, पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट, पहचान प्रमाण पत्र, आइडेंटिटी सर्टिफिकेट। इस पेज में लिंक भी है जिससे आप सबमिट किए गए आवेदन भी देख सकते हैं। एक बार जब आप अपना आवेदन पत्र जमा करते हैं तो आप इसे देखने के लिए इस पृष्ठ पर लौट सकते हैं। एप्लीकेंट होम पृष्ठ पर नया पासपोर्ट या पासपोर्ट पुनः जारी करने के लिए आवेदन पर क्लिक करना होगा। अब आपको प्रक्रिया के अगले चरण में ले जाया जाएगा, जो कि आवेदन फॉर्म को भरना है। स्टेप थ्री, आवेदन पत्र भरना, फिलिंग द एप्लीकेशन फॉर्म। आइए जानते हैं कि आवेदन पत्र दो तरह से भरे जा सकते हैं, ऑफलाइन या ऑनलाइन। ऑफलाइन मोड के लिए आप पासपोर्ट ई फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं, इसे भर सकते हैं और वेबसाइट पर वापस अपलोड कर सकते हैं। ऑफलाइन विधि फॉर्म भरने का एक फास्ट तरीका है और इसमें इंटरनेट कनेक्शन की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। ऑनलाइन मोड में आपको सभी आवश्यक डिटेल्स ऑनलाइन भरने होंगे। एक बार जब आप विवरण भर चुके हैं तो आपको फॉर्म सबमिट करना होगा। ऑनलाइन के लिए फॉर्म भरते समय आपको इंटरनेट से जुड़े रहना आवश्यक होगा। स्टेप फोर, समय निर्धारण, भुगतान एवं अपॉइंटमेंट बुक करें। Schedule, pay and book the appointment. प्रिय बच्चों, आपको पासपोर्ट सेवा केंद्र पर जाने के लिए अपॉइंटमेंट लेना होगा, जहां आपको स्वयं उपस्थित होना होगा। आप पोर्टल पर अपने क्षेत्र के लिए पीएसके का पता लगा सकते हैं। अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए एप्लीकेंट होम पेज पर जाएं और व्यू सेव्ड या सबमिटेड एप्लीकेशंस देखें। यहां आपके द्वारा पूर्व में जमा किए गए आवेदन फॉर्म के बारे में विवरण वाले एक पृष्ठ को प्रदर्शित करेगा। ये टेबुलर फॉर्म में ARN, file number, applicant number, appointment date और सबमिशन नंबर दिखाएगा। आपके द्वारा भरे गए फॉर्म का एआरएन सेलेक्ट करें। पे एंड स्केड्यूल अपॉइंटमेंट पर क्लिक करें। यह आपकी भुगतान प्रक्रिया आरंभ करता है। यहां से choosing your mode of payment शुरू होता है। आप या तो ऑनलाइन पेमेंट मोड जैसे कि नेट बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड या फिर ऑफलाइन भुगतान विधि जैसे चालान पेमेंट चुन सकते हैं। भुगतान करने के पश्चात पासपोर्ट अपॉइंटमेंट बुक करना अगला कदम है। रीजनल पासपोर्ट ऑफिस यानी आरपीओ के तहत पीएसके में अपॉइंटमेंट के लिए ये पेज डेट उपलब्ध करवाता है। उपलब्ध तारीख के आधार पर एक पीएसके का चयन करें। आपको अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल पर सभी गतिविधियों का कंफर्मेशन मिल जाएगा।
उपयोगी टिप्स। प्रिय विद्यार्थियों, अपने पीएसके में नियुक्ति की तारीख को याद रखें और समय से पहले पीएसके पर पहुंचें तथा साथ में आवश्यक दस्तावेज़ एवं सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी अवश्य ले जाएँ। टिकट बुकिंग सेवाएँ, टिकट बुकिंग सर्विसेज़। आइए बच्चों, इस अध्याय में हम अध्ययन करेंगे टिकट बुकिंग सेवा प्रदान करने वाली कंपनीज़ आईआरसीटीसी और आरएसआरटीसी के बारे में। पंजीकरण एवं sign in, registration and sign in. सबसे पहले आपको अपना पंजीकरण वेबसाइट www.irctc.co.in पर करना होगा और अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड बनाना होगा। आपको साइन अप लिंक पर क्लिक करने की ज़रूरत है और फिर user, password, name, gender, DOB, address, security question, mobile number, email इत्यादि जैसे सभी आवश्यक विवरण भरने होंगे। यदि विवरण और यूज़र आईडी पोर्टल द्वारा स्वीकार किए जाते हैं तो ग्रीटिंग्स के साथ स्वागत यानी अप्रोप्रिएट मैसेज डिस्प्ले किया जाएगा। अब आप अपने आईआरसीटीसी अकाउंट को सक्रिय करने के लिए वेरिफिकेशन कोड और एक्टिवेशन लिंक एसएमएस और ईमेल आईडी पर प्राप्त करेंगे। जब आप अपना ईमेल खोलते हैं तो आपको एक मेल प्राप्त होगा जो आपको आपके हाईली कॉन्फिडेंशियल पासवर्ड और यूज़र आईडी के बारे में जानकारी देगा। ईमेल में दिए गए एक्टिवेशन लिंक पर क्लिक करें। बाद में मोबाइल वेरिफिकेशन कोड आवश्यक है। सबमिट बटन पर क्लिक करने से पहले संदेश खोलें और कोड दर्ज करें। आपका अकाउंट अब आपके उपयोग के लिए तैयार है। अब आप ऑनलाइन भारतीय रेल की टिकट बुक कर सकते हैं। पंजीकरण एवं sign in, registration and sign in. सबसे पहले आपको अपना पंजीकरण वेबसाइट www.irctc.co.in पर करना होगा और अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड बनाना होगा। आपको साइन अप लिंक पर क्लिक करने की ज़रूरत है और फिर user, password, name, gender, DOB, address, security question, mobile number, email इत्यादि जैसे सभी आवश्यक विवरण भरने होंगे। यदि विवरण और यूज़र आईडी पोर्टल द्वारा स्वीकार किए जाते हैं तो ग्रीटिंग्स के साथ स्वागत यानी अप्रोप्रिएट मैसेज डिस्प्ले किया जाएगा। अब आप अपने आईआरसीटीसी अकाउंट को सक्रिय करने के लिए वेरिफिकेशन कोड और एक्टिवेशन लिंक एसएमएस और ईमेल आईडी पर प्राप्त करेंगे। जब आप अपना ईमेल खोलते हैं तो आपको एक मेल प्राप्त होगा जो आपको आपके हाईली कॉन्फिडेंशियल पासवर्ड और यूज़र आईडी के बारे में जानकारी देगा। ईमेल में दिए गए एक्टिवेशन लिंक पर क्लिक करें। बाद में मोबाइल वेरिफिकेशन कोड आवश्यक है। सबमिट बटन पर क्लिक करने से पहले संदेश खोलें और कोड दर्ज करें। आपका अकाउंट अब आपके उपयोग के लिए तैयार है। अब आप ऑनलाइन भारतीय रेल की टिकट बुक कर सकते हैं।
पीएनआर स्थिति ट्रैकिंग, पीएनआर स्टेटस ट्रैकिंग। बच्चों, पीएनआर पैसेंजर नेम रिकॉर्ड का छोटा नाम है। ये रेलवे द्वारा जारी किए गए प्रत्येक टिकट के लिए असाइंड एक यूनिक 10 अंकों का नंबर होता है। ये आपके टिकट का रेफरेंस नंबर है, जिससे टिकट की स्थिति पता लगाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। पीएनआर स्थिति की जांच करने का सबसे मुख्य तरीका ऑनलाइन है। अब आप www.indianrail.gov.in पर जा सकते हैं और पीएनआर स्टेटस लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। पीएनआर नंबर दर्ज करें और गेट स्टेटस पर क्लिक करें। यदि आपने अपना टिकट ऑनलाइन बुक किया है तो आप www.irctc.co.in पर लॉगिन करके अपने क्रेडेंशियल्स का उपयोग करके पीएनआर स्टेटस की जांच कर सकते हैं। बुक्ड टिकट हिस्ट्री पर क्लिक करें और अपना ई एंड टिकट सेलेक्ट करें और गेट पीएनआर स्टेटस पर क्लिक करें। टिकट के आगमन या प्रस्थान के बारे में पूछताछ, इंक्वायरी अबाउट अराइवल और डिपार्चर ऑफ टिकट। आइए जानते हैं कि कैसे यात्री ट्रेन की आगमन या प्रस्थान के बारे में जानकारी घर बैठे देख सकते हैं। राष्ट्रीय ट्रेन पूछताछ प्रणाली यानी www.inquiry.indianrail.gov.in/ntes train की वास्तविक समय यानी रियल टाइम पर रनिंग स्थिति को दिखाती है। ट्रेन संख्या की मदद से यात्रियों को ट्रेन की लाइव चलती स्थिति यानी लाइव रनिंग स्टेटस की एक एक्यूरेट जानकारी मिल सकती है। पोर्टल के माध्यम से उपलब्ध सेवाएं यहां पर हम एक सूची के रूप में दिखा रहे हैं। अपनी ट्रेन की स्थिति जानें, स्पॉट योर ट्रेन। ट्रेन की लाइव चलने की स्थिति, live running status of train. Live stations, किसी भी निर्धारित अवधि के लिए एक स्टेशन पर निर्धारित गाड़ियां। स्टेशन के बीच, ट्रेन बिटवीन स्टेशंस, दो स्टेशंस के बीच उपलब्ध ट्रेन्स। रेलवे सारणी, ट्रेन स्केड्यूल, दर्ज किए गए नंबर की रेलगाड़ी का ठहराव, मार्ग यानी स्टॉपेज या रूट और समय सारणी। कैंसिल की गई ट्रेन्स, रद्द किए गए ट्रेन्स की जानकारी। री एंड स्केड्यूल्ड, पुनः निर्धारित रेलगाड़ियों की सूची। डाइवर्टेड, परिवर्तित, मार्ग परिवर्तित गाड़ियों की सूची। आईआरसीटीसी टिकट बुकिंग। बच्चों, आईआरसीटीसी इंटरनेट के माध्यम से टिकट बुक करने के लिए एक बहुत ही सिंपल प्लेटफॉर्म प्रदान करता है। ई टिकट बुकिंग सुविधा के अतिरिक्त quick booking, journey history, easy cancellation, TDR filing इत्यादि जैसी कई उपयोगी सेवाएं एक सुरक्षित और उपयोगकर्ता के अनुकूल यानी यूजर इंटरफेस में प्रदान करता है। आईआरसीटीसी पोर्टल में प्रवेश करने के बाद आप उपयोगकर्ता के होम पेज पर आएंगे, जहां आप प्लान माय ट्रैवल विकल्प देख सकते हैं, जो टिकट बुक करने का पहला कदम है। ये यहां पर दिखाया गया है।
अब आप गंतव्य स्थान यानी डेस्टिनेशन, डेट और कोटा भरने के बाद फाइंड ट्रेन्स पर क्लिक करें। इच्छित तिथियों यानी डिजायर्ड डेट्स के लिए चुने हुए डेस्टिनेशंस पर उपलब्ध ट्रेन्स की सूची आपको दिखाई जाएगी, जो कि यहाँ पर दिखाया गया है। वांछित ट्रेन यानी डिजायर्ड ट्रेन में सीट की उपलब्धता यानी अवेलेबिलिटी की जाँच करने से पहले आपको पहले उचित कोटा यानी अप्रोप्रिएट कोटा का चयन करना चाहिए, जो कि आपके लिए लागू है। उदाहरण के लिए जनरल, तत्काल आदि। किसी विशिष्ट ट्रेन यानी स्पेसिफिक ट्रेन में उपलब्धता की जाँच करने के लिए अप्रोप्रिएट क्लास जैसे 1A, 2A, 3A, SL पर क्लिक करें, जिसमें आप सीट उपलब्धता की तलाश कर रहे हैं। यह यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है। अब आप देखेंगे कि पृष्ठ के शीर्ष पर सिस्टम चयनित इच्छित ट्रेन्स के अगले छह दिनों की उपलब्धता की स्थिति दिखाएगा। आपके द्वारा चुने गए टिकट के वर्ग के लिए किराया भी प्रदर्शित होगा। टिकट बुक करने के लिए टिकट उपलब्धता के नीचे मौजूद बुक टिकट लिंक पर क्लिक करें। यदि आप आईआरसीटीसी प्रतीक्षा सूची यानी वेटिंग लिस्ट में टिकट को बुक करने की कोशिश कर रहे हैं तो आपको ये वैकल्पिक ट्रेन दिखा सकता है जिसमें टिकट उपलब्ध है। यदि आप अपनी पिछली पसंद यानी कि चयनित ट्रेन को जारी रखना चाहते हैं तो continue with previous booking choice पर क्लिक करें, जो कि यहाँ पर दिखाया गया है। अगला पोर्टल उस आरक्षण फॉर्म यानी रिजर्वेशन फॉर्म को दिखाएगा, जिसमें उपयोगकर्ता को उस यात्री का डिटेल दर्ज करना चाहिए, जिसके लिए वह एक ई टिकट बुक करना चाहता है, और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करें। उपयोगकर्ता को उसके द्वारा दर्ज किए गए यात्रियों की बुकिंग के विवरणों का सारांश दिखाया जाएगा और भुगतान मोड को चुनने के लिए भी संकेत दिया जाएगा। भुगतान पूरा करने के बाद उसे बुकिंग विवरण के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी पर एक एसएमएस प्राप्त होगा। यदि टिकट सफलतापूर्वक बुक हो चुका है तो बुक टिकट्स की जानकारी प्रदर्शित की जाएगी। आप इंग्लिश या हिंदी में टिकट का प्रिंट आउट ले सकते हैं, जो कि इस चित्र में दिखाया गया है। ई टिकट रद्द करना, कैंसिलेशन ऑफ ई टिकट्स। बच्चों, ई टिकट को आईआरसीटीसी वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन रद्द यानी कैंसिल किया जा सकता है और ये तब तक हो सकता है जब तक कि ट्रेन का चार्ट तैयार नहीं हो जाता। रेलवे काउंटर्स पर ई टिकट के लिए रद्दीकरण यानी कैंसिलेशन की अनुमति नहीं है। आपको www.irctc.co.in पर लॉगिन करने की जरूरत है और बुक्ड टिकट्स लिंक पर जाएं और रद्द करने के लिए टिकट का चयन करें और कैंसिल करने के लिए यात्रियों का चुनाव कर संबंधित टिकट रद्द कर सकते हैं। रद्दीकरण की पुष्टि यानी कंफर्मेशन ऑनलाइन होगी और रद्द किए टिकट का भुगतान ऑनलाइन टिकट के बुकिंग के लिए उपयोग किए गए खाते में वापस जमा किया जाएगा।
अगर टिकट में कोई आंशिक रद्दीकरण यानी पार्शियल कैंसिलेशन हो तो कृपया सुनिश्चित करें कि मूल टिकट के लिए एक नई ई रिजर्वेशन स्लिप को अलग से प्रिंट किया गया है। उपयोगी टिप्स। प्रिय बच्चों, अब आप ट्रेन की टिकट पीएनआर स्टेटस की जानकारी आसान तरीके से पा सकते हैं। इसके लिए भारतीय रेल ने 139 पर एसएमएस आधारित सेवा शुरू की है, जहां आप PNR status, arrival and departure जैसी सेवाओं की सूची का लाभ उठा सकते हैं। आप www.indianrail.gov.in/139.html पर जाकर सभी संभव विकल्प देख सकते हैं। एसआरटीसी। आइए जानते हैं राजस्थान में बस सेवा प्रदान करने वाली कंपनी आरएसआरटीसी के बारे में। राजस्थान राज्य सड़क परिवहन निगम यानी आरएसआरटीसी राजस्थान में बस सेवा प्रदान करने वाली एक सार्वजनिक बस परिवहन कंपनी है। ये राजस्थान के और उसके बाहर के अपने सभी यात्रियों को राज्य के भीतर और बाहर बस सेवाएं प्रदान करता है। आप ऑनलाइन बुकिंग के लिए वेबसाइट rsrtconline.rajasthan.gov.in का उपयोग कर सकते हैं। पंजीकरण और sign in, registration and sign in. आइए सीखते हैं कि आरएसआरटीसी में पंजीकरण करना और टिकट बुक करना। आपको कोई भी ट्रांजैक्शन करने से पहले अपना अकाउंट बनाना और रजिस्टर करना होगा। वेबसाइट पर लॉग ऑन करें और न्यू यूजर पर क्लिक करें। सभी आवश्यक विवरण भरें और आगे बढ़ें। साइन अप के सफल समापन के बाद ये आपके आरएसआरटीसी अकाउंट के एक्टिवेशन के लिए आपके द्वारा रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर प्राप्त लिंक के माध्यम से पूछेगा। एक्टिवेशन लिंक पर क्लिक करके खाता सक्रिय यानी अकाउंट एक्टिव करने के बाद आप आरएसआरटीसी के माध्यम से एक टिकट बुक कर सकते हैं। बस समय सारणी देखें। व्यू बस स्केड्यूल। आइए अब सीखते हैं बस का स्केड्यूल देखना। वांछित मार्ग यानी डिजायर्ड रूट पर बसों के स्केड्यूल की जांच के लिए आपको आरएसआरटीसी पोर्टल पर लॉगिन करने की आवश्यकता नहीं है। आप लॉगिन पृष्ठ यानी लॉगिन पेज पर बस इंक्वायरी पर क्लिक करके ऐसा कर सकते हैं। बस पूछताछ पेज पर बस अड्डों फ्रॉम एंड टू के साथ यात्रा की तारीख और बस का प्रकार, यदि आप बस के प्रकार से अनजान हैं, फील्ड में एनी चुनें का उल्लेख करना होगा। सभी विवरण डिटेल्स दर्ज करने के बाद सर्च पर क्लिक करें और यहां आप दो स्टेशंस के बीच प्रकार, मार्ग और सीट की उपलब्धता के बीच निर्धारित बस की एक पूरी सूची देखेंगे। वांछित बस या मार्ग में सीट उपलब्धता की स्थिति जानने के लिए शो अवेलेबिलिटी पर क्लिक करें।
बुकिंग। अब हम आरएसआरटीसी में ऑनलाइन टिकट बुक करना सीखेंगे। ऑनलाइन टिकट बुक करने के लिए अपने यूजर आईडी और पासवर्ड का इस्तेमाल करके वेबसाइट पर लॉग ऑन करें। बुकिंग पृष्ठ यानी बुकिंग पेज पर यात्रा की तिथि और बस सेवा प्रकार के साथ यात्रा विवरण फ्रॉम एंड टू दर्ज करें। प्रवेश करते समय आप अपनी यात्रा के लिए स्टॉप, फेयर और सीट अवेलेबिलिटी का पता लगा सकते हैं। टिकट बुक करने के लिए बुक टिकट पर क्लिक करें। यात्री डिटेल भरें जिसमें नेम, जेंडर, कोटा जो कि सिर्फ महिलाओं के लिए है और एज शामिल है। यदि आपके यात्री मास्टर सूची में विवरण है तो आप इस सूची के विवरण को भी चुन सकते हैं। अगला बस लेआउट होगा जहां आप सीट सेलेक्ट कर सकते हैं और फिर पेमेंट करने के लिए आगे बढ़ सकते हैं। एक बार आपका ऑनलाइन पेमेंट सफल हो जाने पर आपका टिकट ईमेल और एसएमएस के माध्यम से उपलब्ध होगा। आप अपने टिकट का प्रिंट भी ले सकते हैं। ई टिकट रद्द करना, कैंसिलेशन ऑफ ई टिकट्स। बच्चों, ई टिकट को आईआरसीटीसी वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन रद्द यानी कैंसिल किया जा सकता है और ये तब तक हो सकता है जब तक कि ट्रेन का चार्ट तैयार नहीं हो जाता। रेलवे काउंटर्स पर ई टिकट के लिए रद्दीकरण यानी कैंसिलेशन की अनुमति नहीं है। आपको www.irctc.co.in पर लॉगिन करने की जरूरत है और बुक्ड टिकट्स लिंक पर जाएं और रद्द करने के लिए टिकट का चयन करें और कैंसिल करने के लिए यात्रियों का चुनाव कर संबंधित टिकट रद्द कर सकते हैं। रद्दीकरण की पुष्टि यानी कंफर्मेशन ऑनलाइन होगी और रद्द किए टिकट का भुगतान ऑनलाइन टिकट के बुकिंग के लिए उपयोग किए गए खाते में वापस जमा किया जाएगा। अगर टिकट में कोई आंशिक रद्दीकरण यानी पार्शियल कैंसिलेशन हो तो कृपया सुनिश्चित करें कि मूल टिकट के लिए एक नई ई रिजर्वेशन स्लिप को अलग से प्रिंट किया गया है। उपयोगी टिप्स। प्रिय बच्चों, अब आप ट्रेन की टिकट पीएनआर स्टेटस की जानकारी आसान तरीके से पा सकते हैं। इसके लिए भारतीय रेल ने 139 पर एसएमएस आधारित सेवा शुरू की है, जहां आप PNR status, arrival and departure जैसी सेवाओं की सूची का लाभ उठा सकते हैं। आप www.indianrail.gov.in/139.html पर जाकर सभी संभव विकल्प देख सकते हैं। राष्ट्रीय मतदाता सेवा portal, national voters service portal.
आइए अब हम जानते हैं राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल के बारे में। राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल यानी national voter service portal NVSP या www.nvsp.in को जनवरी 2015 में राष्ट्रीय मतदाता दिवस के अवसर पर मतदाताओं को एकल खिड़की सेवाएँ यानी सिंगल विंडो सर्विसेज़ प्रदान करने के उद्देश्य से लॉन्च किया गया था। एनवीएसपी को ईसीआई यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ़ इंडिया से उपलब्ध कराया गया है। उपयोगकर्ता वेबसाइट पर जा सकते हैं और सेवाओं का लाभ उठाने के लिए एनवीएसपी लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। एनवीएसपी पोर्टल के माध्यम से दी जाने वाली कुछ सेवाएँ इस प्रकार हैं। चुनाव सूची में नाम खोजें। Search the name in electoral list. नए पंजीकरण के लिए अंग्रेज़ी या हिंदी भाषा में आवेदन करें। Apply online in English और Hindi language for new registration. सुधार के लिए ऑनलाइन आवेदन करें, यदि कोई हो। Apply online for corrections if any. उपयोगकर्ता अपने मतदान केंद्र, विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र और संसदीय निर्वाचन क्षेत्र का विवरण देख सकते हैं। User can view details of his polling booth, assembly constituency and parliamentary constituency. उपयोगकर्ता बूथ स्तर के अधिकारी, चुनावी पंजीकरण अधिकारी और अन्य चुनाव अधिकारी के संपर्क विवरण प्राप्त कर सकते हैं। User can get the contact details of both level officer, electoral registration officer and other election officer. उपयोगकर्ता आधार नंबर को election photo identity card EPIC data से जोड़ सकते हैं। चुनाव प्रक्रियाओं के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए उपयोगकर्ता ऑडियो विजुअल लघु फ़िल्म देख सकते हैं। Users can view audio visual short films to get educated about election processes. मतदान प्रक्रियाओं के बारे में जानने के लिए ऑडियो विजुअल स्क्रिप्ट भी उपलब्ध है। Audio visual scripts are also available for getting to know about the polling processes. उपयोगकर्ता इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी ईवीएम पर एक लघु शैक्षणिक फ़िल्म देख सकते हैं। Users can watch a short educational film on electronic voting machine EVM. मतदाता सूची में नाम खोजें। Search for name in electoral roll. आप अपना नाम मतदाता सूची राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल पर खोज सकते हैं। आइए सीखते हैं कि कैसे सूची में नाम खोजा जाता है। मतदाता सूची यानी इलेक्ट्रॉल रोल में अपना नाम जानने के लिए आपको इसके वेबसाइट पर जाने की आवश्यकता है। एनवीएसपी पोर्टल के होम पेज पर आपको अपना नाम मतदाता सूची में खोजने के लिए एक लिंक मिलेगा। इस पेज पर आपको अपना नाम खोजने के लिए दो ऑप्शंस मिलेंगे।
एक आपके विवरण के माध्यम से है, One is through your details, और दूसरा आपके ईपीआईसी संख्या के माध्यम से है। And second one is through your EPIC number. आवश्यक सर्च क्राइटेरिया एंटर करके आप यहाँ दिखाए गए अनुसार विवरण प्राप्त कर पाएँगे। अपने बूथ, एसी और पीसी को जानें। Know your booth, AC and PC. आइए सीखते हैं राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल पर कैसे आपके बूथ, एसी और पीसी के बारे में जाना जा सकता है। अपने बूथ, एसी यानी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी और पीसी यानी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी के बारे में जानकारी जानने के लिए आपको www.nvsp.in पर जाकर एक बार फिर से प्रक्रिया को दोहराना होगा और पोर्टल के होम पेज पर link know your booth, AC and PC पर क्लिक करना होगा। जब उपरोक्त लिंक पर यूजर क्लिक करेगा तो वह आपको उसी पेज पर लेकर जाएगा जहाँ आप चुनावी रोल की खोज के दौरान पहुँचे थे। आपको अपने विवरण या ईपीआईसी नंबर के माध्यम से खोज करने के लिए समान दो ऑप्शंस मिलेंगे। सभी आवश्यक विवरणों का उल्लेख करने के बाद आपको बूथ, एसी एंड पीसी के बारे में सभी आवश्यक विवरण मिलेंगे। नए मतदाता पंजीकरण के लिए ऑनलाइन आवेदन करें। Apply online for registration of new voter. आइए अब सीखते हैं कि कैसे राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है। एनवीएसपी यानी नेशनल वोटर्स सर्विस पोर्टल नए मतदाता रजिस्ट्रेशन के आवेदन करने के लिए एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म प्रदान करता है। होम पेज पर आप नए मतदाता पंजीकरण यानी न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन के लिए आवेदन करने के लिए एक लिंक देखेंगे। इस लिंक पर क्लिक करने के बाद आप एक नए मतदाता के रूप में रजिस्ट्रेशन यानी पंजीकरण करने के लिए फॉर्म सिक्स देखेंगे। इस फॉर्म में name, father's name, present address, permanent address, photo, age of proof, address proof आदि को भरने के लिए विभिन्न प्रविष्टियाँ हैं। सभी एंट्रीज भरने के बाद फॉर्म के अंत में आप सबमिट बटन देखेंगे। यदि आप पाते हैं कि सभी एंट्रीज वेरीफाइड हैं और सुधार की आवश्यकता नहीं है तो सबमिट बटन पर क्लिक करें। चुनावी रोल में प्रविष्टियों का सुधार, Correction of entries in electoral roll. आप एनवीएसपी, जो कि राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल है, पर आपकी प्रविष्टियों में सुधार कर सकते हैं। आइए सीखते हैं इसकी प्रक्रिया को। NVSP national voters service portal नागरिकों के लिए अपनी चुनावी एंट्रीज में करेक्शंस और ऑल्टरेशन करने के लिए ऑनलाइन सुविधा प्रदान करता है। मतदाता सूची में सुधार करने के लिए नीचे दिए गए स्टेप्स का पालन करें।
एनवीएसपी पोर्टल के होम पेज पर चुनावी रोल में एंट्रीज के सुधार के लिए लिंक पर क्लिक करें। करेक्शन लिंक पर क्लिक करने के बाद आप इस पेज पर जाएँगे जहाँ आप सुधार के लिए ऑनलाइन फॉर्म 8 देखेंगे। इस फॉर्म में विभिन्न एंट्रीज के नाम, पिता का नाम, एंट्रीज को ठीक करने की आवश्यकता होती है। आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करना होगा। सभी डिटेल्स भरने के बाद आप सबमिट बटन देखेंगे। सभी यूजर्स हेतु सुझाव दिया गया है कि आवेदन सबमिट करने से पूर्व सभी एंट्रीज को करेक्ट कर लें तथा वेरीफाई करें। उपयोगी टिप्स, मतदाता पहचान पत्र संख्या यानी वोटर आईडी कार्ड नंबर अपने रिकॉर्ड में सुरक्षित रखें। वोटर आईडी कार्ड सेव होने की स्थिति में ये आपको एक डुप्लीकेट वोटर आईडी कार्ड बनाने में मदद करेगा। एलपीजी सेवा और सदस्यता, एलपीजी सर्विस एंड सब्सक्रिप्शन। आज हर घर में एलपीजी की आवश्यकता होती है। पूर्व में इसे दुकान से लाना पड़ता था, परंतु आज डिजिटल इंडिया के समय में आप ऑनलाइन एलपीजी सर्विस की मदद लेके ऑनलाइन एलपीजी को बुक कर सकते हैं और इसकी सदस्यता भी ले सकते हैं। ऑनलाइन रिफिल बुकिंग। आइए ऑनलाइन रिफिल बुकिंग की प्रक्रिया को समझते हैं। एलपीजी सिलेंडर बुकिंग घर बैठे अब एक बटन क्लिक करके आसानी से किया जा सकता है। इंडेन गैस, एचपी गैस और भारत गैस के पास अपनी स्वयं की ऑनलाइन एलपीजी बुकिंग सर्विसेज हैं, जिससे ग्राहकों को एलपीजी सिलेंडर रिफिल बुक करने की सुविधा मिलती है। इसमें आपको किसी डीलर के पास पर्सनली उपस्थित होने या कॉल करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। ऑनलाइन गैस बुकिंग का लाभ यह है कि उपभोक्ता नेट बैंकिंग या क्रेडिट कार्ड के माध्यम से भुगतान करना चुन सकता है। स्क्रीन पर एक बुक रिफिल लिंक होगा। आप भुगतान ऑनलाइन यानी पे ऑनलाइन या डिलीवरी पर कैश ऑन डिलीवरी चुन सकते हैं। भुगतान या उवकम कंफर्म होने के पश्चात आपका रिफिल बुक हो गया और तुरंत आप रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल पर कंफर्मेशन इसका प्राप्त कर लेंगे। वितरक परिवर्तन या कनेक्शन की समाप्ति के लिए ऑनलाइन अनुरोध। Online request for distributor change और क्लोजर ऑफ कनेक्शन। आप अपने वितरक को बदलने या कनेक्शन बंद करने के लिए आवेदन करने के लिए ऑनलाइन पोर्टल का उपयोग कर सकते हैं। इन दोनों ट्रांजैक्शन के लिए आपको वेबसाइट पर लॉग ऑन करके रेलिवेंट ऑप्शन चुनने की आवश्यकता होगी।
वितरक परिवर्तन के लिए ऑनलाइन अनुरोध। Online request for distributor change. Online वितरक परिवर्तन का अनुरोध भेजने के लिए निम्न स्टेप्स का पालन करें। New service request. New service request पर क्लिक करके आप अपने क्षेत्र के वर्तमान वितरक तथा अन्य वितरक एजेंसी देख सकते हैं। आप यूजर्स द्वारा दी गई रेटिंग भी देख सकते हैं। अपने डिजायर्ड डिस्ट्रीब्यूटर को खोजने के लिए ब्राउज करें और इसके सामने सेलेक्ट बटन पर क्लिक करें। कनेक्शन की क्लोजर, क्लोजर और सरेंडर ऑफ कनेक्शन। आइए जानते हैं कि कैसे आप आपके गैस कनेक्शन को क्लोज कर सकते हैं। गैस कनेक्शन मैनुअली सरेंडर करने के लिए पर्सनली आपको डॉक्यूमेंट अरेंज करने तथा डिस्ट्रीब्यूटर से कांटेक्ट करने में अधिक समय देना होता है। अब आप ऑनलाइन भी सरेंडर का अनुरोध जमा कर सकते हैं। एक बार ऑनलाइन प्रोसेस के बाद डिस्ट्रीब्यूटर आपके घर अपना सिलेंडर और रेगुलेटर लेने के लिए आएंगे या आपको उन्हें उनके कार्यालय में जमा करना होगा।